प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी है कि आप शारीरिक संबंध अपने ovulation के समय, मींस जब आपका अंडा रप्चर होता है उस समय आपके बॉडी में सीमन का प्रेजेंट होना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब सवाल ये आती है कि एक sperm जो फीमेल के विजाइना के अंदर में डिपॉजिट होता है वो कितने देर तक ज़िंदा रहता है। वो sperm लगभग पाँच दिन तक ज़िंदा रहता है अगर वो हेल्दी sperm है। और एक अंडा जब वो फूटता है, ovulation होता है, तो वो बारह घंटे तक अलाइव रहता है, तब वो बारह घंटे तक कंसेप्शन के लायक रहता है। तो इस केस में अगर आपकी साइकिल्स रेगुलर है, मीन समय पे आती हैं, अट्ठाईस दिन की साइकिल है, तो आप समझ लो कि बारहवें से चौदहवें दिन आप ओव्यूलेट कर रहे हो और उस वक्त हस्बैंड के साथ रहना आपके लिए बिल्कुल आवश्यक है। अगर आपकी साइकिल्स अट्ठाईस दिन की नहीं है पर फिर भी आप उसको प्रेडिक्ट कर सकते हो कि वो पैंतीस दिन की साइकिल है, चालीस दिन की साइकिल है, तो आपको इस तरह से काउंट करना चाहिए कि जब मेंस्ट्रुएशन यानी ब्लीडिंग शुरू होती है उसके चौदह दिन पहले आपके अंडे फूटते हैं। इस तरह से अगर आप कैलकुलेट करोगे तो जो आपका बेस्ट टाइम है उसको आप कैच होल्ड कर सकते हो और उस टाइम को आप यूटिलाइज़ कर सकते हो। कुछ फीमेल्स को उस वक्त दौरान पेन भी होता है तो वो बहुत ईजिली प्रेडिक्ट कर सकती है कि उनको ovulation का पेन हो रहा है। कुछ कुछ फीमेल्स के बॉडी टेम्परेचर भी बढ़ जाते हैं ovulation के टाइम में। कुछ लोगों को स्टिकी डिस्चार्ज होता है, वो भी नॉर्मल ovulation के टाइम में, बिकॉज आपके बॉडी में हार्मोनल सर्ज होता है। अगर आप और उसको अच्छे तरीके से करना चाहते हो, देखना चाहते हो, तो फिर आप एक फॉलिकल मॉनिटरिंग स्कैन कर सकते हो जिसमें आपका ovulation प्रेडिक्ट कर सकते हैं, या टाइम पे आप इंजेक्शंस लगवा सकते हो एग रप्चर के लिए। कुछ एल एच किट्स भी मार्केट में आते हैं जिनको आप प्रयोग कर सकते हैं एल एच सर्ज देखने के लिए, जो ovulation को प्रेडिक्ट कर सकती हैं। तो ये कुछ तकनीक है जिसके आप घर बैठे ही प्रेगनेंसी का अपना टाइम और समय आप उसको सुनिश्चित कर सकते हैं कि ये बेस्ट टाइम है शारीरिक संबंध बनाने का, और इससे आप जल्दी से जल्दी प्रेग्नेंट हो सकते हैं। बिकॉज अगर आप बेस्ट टाइम में शारीरिक संबंध बनाओगे और शुक्राणु को अंडे से मिलने का मौका दोगे तो डेफिनेटली आपकी प्रेगनेंसी आने के चांसेस, संभावना बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। हम रखें आपका ख्याल।